कांकेर जिले में दुर्लभ वन्य प्राणी पैंगोलिन की तस्करी करने का मामला सामने आया है। मिली जानकारी के अनुसार वन परिक्षेत्र कोरर के तहत तरांदुल क्षेत्र में वन विभाग की टीम गश्त पर निकली थी। इस दौरान एक दोपहिया वाहन की जाँच में विभाग ने पैंगोलिन बरामद किया। इस मामले में पुलिस ने तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया। इस संबंध में एसडीओ जेएस मरावी ने बताया कि तरांदुल घाटी के नीचे तीन बाइक में तीन लोग दिखे, जिनके पास एक ड्रम था। वे लोग बार बार ताक झांक कर रहे थे। शंका पर उन्हें पकड़ा गया। जाँच में ड्रम में एक पैंगोलिन मिला।
कोई बेचने का प्रयास कर रहा है। इस सूचना मिलने पर राज्य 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 स्तर दस्ता ने खरीदार बन करके अपराधियों से संपर्क किया और सूचना की पुष्टि होने पर राज्य उड़न दस्ता टीम के रेंज अफसर श्री संदीप सिंह ने डीएफओ साहब हमारे आलोक तिवारी आलोक वाजपेयी साहब से संपर्क करके एक परिक्षेत्र अधिकारी कोरर के नेतृत्व में एक टीम बनाई। कुल वन विभाग के आठ कर्मचारी और राज्य उड़न दस्ता टीम के सहयोग से कुल तीन अपराधियों को अभी तक पकड़ा गया है। उनके पास से एक जीवित पेंगोलिन, तीन, दो नग मोटरसाइकिल और दो नग स्मार्टफ़ोन जब्त किया गया है।
गौरतलब है कि पैंगोलिन अति दुर्लभ वन्य प्राणियों की श्रेणी में आता है। बताया जाता है कि इसकी खाल से दवा बनाई जाती है, जिसके कारण इसकी तस्करी के मामले सामने आते रहते हैं।